सिंपल से अस्सी फंदे हमने डाल लिए हैं, एट्टी फंदे। और दोनों साइड से उल्टा उल्टा बिन लेंगे, इधर से भी और इधर से भी, दोनों साइड से उल्टा उल्टा बिनेंगे। बारह सिलाई हमने उल्टा उल्टा बिन लिया है, दोनों साइड से एक जैसा। अब यहाँ से सीधा बिनेंगे, एक इस साइड से सीधा बिनेंगे और इस साइड से उल्टा, दो तीन चार पाँच, पाँच फंदे हमने ये बिन लिए। इसके बाद ये दो फंदे हैं, दो का एक कर लिया, फिर दो फंदे ले लिए, दो का एक कर लिया, फिर दो फंदे ले लिए, दो का एक कर लिया, तीन बार करना है। इसके बाद पांच फंदे फिर बिन लेने हैं सीधे सीधे। पांच फंदे बिनने के बाद फिर इसी तरीके से दो फंदों का एक, दो फंदे हैं, दो का एक, दो का एक, दो फंदों का एक, फिर पांच फंदे सीधे सीधे बिन लेने हैं। फिर तीन बार इसी तरीके से करना है। इसी तरीके से पूरी लाइन बिन लेंगे, फिर उल्टी लाइन उल्टी, सीधी लाइन सीधी, इस तरीके से इसे बिन लेंगे। पांच फंदे शुरू में उल्टे उल्टे बिन रहे हैं और पांच फंदे लास्ट में उल्टे उल्टे बिन रहे हैं। आठ लाइन हमने अब ये सीधे सीधे बिन लिए हैं, इस साइड से सीधे और इस साइड से उल्टे। आठ लाइन सीधे बिने हैं, अब आठ लाइन उल्टे बिनेंगे जिस तरीके से ये बिना है। आठ लाइन उल्टे बिनने के बाद फिर आठ लाइन सीधे बिनेंगे, फिर आठ लाइन उल्टे, फिर आठ लाइन सीधे। इसी तरीके से पूरी टोपी बनाएंगे, दोनों साइड से उल्टा उल्टा बिनेंगे, इसी तरीके से ऊपर को बिन लेंगे। आठ लाइन सीधे, आठ लाइन उल्टे, आठ लाइन सीधे, आठ लाइन उल्टे, आठ लाइन सीधे हमने बिन लिए हैं। अब हमारी सिलाई में सिक्सटी एट फंदे हैं, अड़सठ फंदे। अब इनको हम चार भागों में बांट लेंगे। आप दो सिलाइयों से भी बिन सकते हैं और गले बनाने वाली चार सिलाइयों से भी बिन सकते हैं। हम चार सिलाइयों से बिन रहे हैं।
अभी तक पांच फंदे हम उल्टे बना रहे थे। अब इन फंदों को सीधा बीन लेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ। आठ फंदे हमने ये बीन लिए। एक फंदा बिना बिने हुए निकाल लिया है। अब सोलह फंदे सीधे सीधे बीन लेंगे। सोलह फंदे, सोलह फंदे हमने सीधे सीधे बीन लिए। फिर यहाँ से एक फंदा फिर निकाल बिना बिने हुए, फिर सोलह फंदे बीन लेंगे। यहाँ से हम दूसरी सिलाई लगा लेते हैं ताकि मोड़ने के लिए सुविधा होगी। सोलह फंदे सीधे बीनेंगे, फिर एक फंदा बिना बिने हुए उठा लेंगे, फिर सोलह फंदे बीनेंगे, फिर एक फंदा बिना बिने हुए निकाल लेंगे, फिर लास्ट में आठ फंदे बिनेंगे। जिस तरीके से शुरू में हमने आठ फंदे बिने थे, लास्ट में भी आठ फंदे बिन लेंगे। पूरी लाइन हमने बिन ली है। आठ फंदे शुरू में बिने, फिर एक फंदा निकाल लिया, फिर सोलह फंदे, फिर एक निकाल लिया, फिर सोलह फंदे, फिर निकाल लिया, फिर सोलह फंदे, फिर एक फंदा निकाल लिया, लास्ट में आठ फंदे बीन लिए हैं। चार हिस्सों में हमने ये फंदे बांट लिए हैं। अब उल्टी लाइन में जो हमने आठ फंदे सीधे सीधे बिने थे, इनको बिनेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। सात फंदे हमने ये बिन लिए। अब जो आठवां फंदा है, एक ये फंदा ले लेंगे और एक बीच का बिना बिना हुआ है, एक इसे इधर वाले, दो फंदे हमने ये ले लिए। बीच का फंदा छोड़ रखा है, इधर का ले लिया और इधर का ले लिया, बीच का फंदा छोड़ रखा है। अब ये दोनों का एक कर लेंगे। पहला फंदा निकाल दिया, दूसरा वाला फंदा जो छोड़ रखा था उसे ये सिलाई में ले लेंगे, ये फंदा भी निकाल लिया। अब ये दो फंदे बचे हैं, ये जो बिना बिने हुए निकाला था इस फंदे को लेंगे और ये जो दो फंदों का एक किया है उस फंदे के ऊपर से निकाल देंगे इस तरीके से। ये देखिए इस तरीके का हमारा ये आ जाए। अब एक फंदा हमारा यहाँ से कम हो गया। अभी हमने बीच में सोलह फंदे बिने थे, अब चौदह फंदे बिन लेंगे, एक इधर से कम हो जाएगा, एक इधर से कम हो जाएगा। अब चौदह फंदे हम बिन लेंगे, फिर आपको बताएंगे।
अब ये चौदह फंदे हमने बिन लिए हैं। अब ये बीच का फंदा बिना बिने हुए हैं, तो एक इधर का लेंगे, सेम उसी तरीके से जो मैंने अभी बताया, एक इधर से एक इधर से, दो फंदे ले लिए, दो का एक कर लिया। फिर ये फंदे को शुरू वाला फंदा निकाल लिया, बीच वाला फंदा इस तरीके से ले लिया, लास्ट वाला भी निकाल लिया। अब ये फंदे को इस तरीके से इसके ऊपर से निकाल, इस तरीके से अलग सा आ जाएगा। ये फंदा है एक, ये फंदा। इसी तरीके से हम ये चार इनको बना लेंगे। ये चार फंदे हमारे अलग आ गए। ये देखिए, एक, दो, तीन, चार, चार भागों में हमने ये फंदे बांट लिए। अब यहाँ से उल्टा उल्टा बीनेंगे और इसको इस तरीके से गोलाई में ले लेंगे। जिसको इस तरीके से समझ में नहीं आया, ये हमने लिख के रखा। सिक्सटी एट फंदे थे, आठ फंदे शुरू के, शुरू में बिन लिए, एक फंदा निकाल लिया, फिर सोलह फंदे बिने, फिर एक फंदा निकाल लिया, फिर सोलह। इसी तरीके से हमने चार हिस्सों में ये फंदे बांट लिए हैं। अभी तक हमने आठ फंदे बिने, फिर सोलह फंदे बिने। अब ये फंदे यहाँ पर सात रह जाएंगे। पहली लाइन में आठ थे, अब सात। अब हम दोनों साइड से उल्टा उल्टा बिनेंगे, पूरे फंदों को उल्टा उल्टा बिन लेंगे, सात फंदे बिनेंगे। ये सात फंदे हमने उल्टे उल्टे बिन लिए हैं। धागा पीछे कर लेंगे। जो ये फंदा हमने पहली लाइन में बिना बिने हुए निकाला था उसे बिना बिने हुए निकाल लेंगे। सीधी लाइन में बिना बिने हुए निकालेंगे, उल्टी लाइन में दो फंदों का एक कर लेंगे। फिर हम धागा आगे करेंगे, उल्टे उल्टे बिनेंगे। ये फंदे अभी तक हमने पहली लाइन में सोलह थे, अब हम ये चौदह फंदे बिन लेंगे। चौदह फंदे उल्टा उल्टा बिनेंगे, फिर ये फंदे को बिना बिने हुए निकाल लेंगे। इसी तरीके से पूरी लाइन बीन लेंगे। फंदे हमने पूरी गोलाई में ले लिए हैं, इस तरीके से तीन सिलाइयों से बिन रहे हैं। और बिनेंगे इसी तरीके से, एक इधर से ले लिया, एक इधर से ले लिया, जैसे शुरू में किया था सेम उसी तरीके से करते हुए जाएंगे। सीधे फंदे को इस तरीके से, इसको निकाल लिया। अभी तक एक था, अब ये दो बन गए। फिर दूसरी लाइन में तीन बन जाएंगे, चार बन जाएंगे। इसी तरीके से ऊपर को इसे टोपी को बिनते हुए जाएंगे। फंदे घटते हुए अब हमारे पास सिर्फ चार फंदे हैं। वही चार फंदे, एक दो तीन चार। अब ये चारों को हम बंद कर देंगे। दो फंदे ले लिए हैं, दो फंदों का एक, फिर ये फंदे को इसमें डालेंगे। तीन फंदे हैं, तीन फंदों का एक कर लेंगे, बस इसको अंदर डाल लेंगे। इस तरीके से हमारा ये बन गया है। सुंदर सी टोपी हमारी तैयार हो गई। अब ये ऊन है, ऊन को हम तीन फोल्ड कर लेंगे इस तरीके से। तीन फोल्ड कर लिए हैं। अब इसको टोपी में लगाएंगे। यहाँ पर इस तरीके से इसे टाइट कर लेंगे। अब इसकी एक चैन बना लेंगे इस तरीके से। चैन हमने बना ली है। अब इस तरीके से पॉम पॉम बनाएंगे। पचास बार हमने ये लगा लिया है। अब इसे इस तरीके से टाइट से हम बांध लेंगे। फिर पीछे के हिस्सा को भी बांध लेंगे इस तरीके से। फिर इसे निकाल लेंगे।
अब हम इसे इसमें लगा लेंगे इस तरीके से और फिर इनको काट लेंगे। अब इसे हम काट लेंगे इस तरीके। सेम इसी तरीके से हम दूसरी साइड से भी बना लेंगे। दोनों साइड पॉम पॉम हमने बना लिए है। टोपी बनाई है एक अलग लुक में, जीरो से छः महीने के बच्चे के लिए। अगर मेरी वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक करें। नए नए डिज़ाइनों के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।